हेलो एब्रीबन, वेलकम टू मैं चैनल, यहाँ पर आज हम जानेंगे गाईज, जैसे आप चीतर में देख रहे हैं, हथेली में देख रहे हैं काईज, कि एक लाइफ लाइन है, और एक फेट लाइन है, भाग गेर रेखा है, जो की करतल से निकलती हुई, सिधे सनी छेतर पर चली जाती है, अगर यह इस्तरी के हथेली में है, तो उन्हें गज लक्षमी योग मिलता है, और अगर पुरुष के हथेली में है, तो उन्हें बिश्नु धन योग बनता है, यानि कहने का मतलब यह है, कि अगर इस्तरी के भी हथेली में बनता है, तो गज लक्षमी का बनता है और अगर पुरुस के हथेली में बनता है तो भिशनु धन योग बनता है यानि दोनों रिखाएं जो हैं बहुती ज़्यादा सुफल प्रदान करने वाली होती हैं ऐसे लोगों को राज योग होता है आपार धन की प्रापती होती है लेकिन ये आपार धन आपको उसके बाद ही आपको ये योग प्राप्त होगा लेकिन ऐसे हथेली वाले लोग जो होते हैं बहुती जादा राज योग लेकर पैदा होते हैं बहुती जादा लक्ष मिमान होते हैं भागे साली होते हैं और ऐसे लोगों का क्या कहना वो जीवन उनका जो 35 के बाद का जीवन ह बहुती लगजरियस, बहुती ज़्यादा किंग एनरजी में, बहुती ज़्यादा सुब और बहुती ज़्यादा पावरफुल एनरजी में रहते हैं 35 के बाद, यानि आपको बहुत ज़्यादा एस्वरे प्राप्त होता है, धन, संपत्ति और साथ ही साथ आपके लाइफ में राजियोग होता है